hello friends welcome back to my knitting channel चली friends आज एक मैं आपको जो है इस बारी बूल के साथ दीख की हमारी थthree ply MARTIN KB की इसके साथ हम जो है भूलन मास्क बनाएंगे इसके जो है आपको दो फायदे हैं एक तो आप करana तुम क्रके जो है मुझ जो है ठंड से बचा रहेगा दूसरा जो है आप जो है बाईरस से बचे रहेंगे कौई भी धूडह निलर मिटी जो है मैंने 3 प्लाइ की बूल ली है आप कोई भी बूल ले सकते हैं इसमें जो है दस नंबर की मैं सलाइस में यूज़ कर रही हूं और सबसे पहले हमने यहां पर फंदे लेने हैं 15 फंदे हम लेंगे दिखे इस तरह से आप फंदे बनाएएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, और यह पंदरा 15 फंदे लेंगे हम अगर आप इससे बड़ा मास्क बना रहे हैं तो 19 फंदे भी ले सकते हैं लेकिन 17 फंदे भी ले सकते हैं अगर आप छोटा मास्क बना रहे हैं बनाना चाहते हैं तो आप इसमें जो है ये 15 की बजाए 13 या 11 फंदे भी आप ले सकते हैं 13 या 11 फंदे लेकर भी आप इस मास्को बना सकते हैं तो इसे जो है दिखें 15 फंदों से मैंने जो है इसको बनाना स्टार्ट किया है तो फर्स्ट रो जो है इसको उल्टा बुनोंगी ऐसे इस तरह से उल्टा बुनोंगी लेडी जैंड बेबी बच्चे के लिए आप किसी भी साइज में आप इसे बना करके रेडी कर सकते हैं अगर शोटा बनाना चाहते हैं थोड़ा कम फंदे लीजिए अगर बड़ा बनाना ले सकते हैं मुझे लगता इससे जादा बड़ा तो किसी को नहीं आएगा 19 फंदों में फुल साइज जो है मासक बन जाता है अब देखिए फर्स्ट रो हमारी 15 फंदों से कम्प्लीट हो गई अब सेकंड रो जो है वो इस तरह से हम उल्टी उल्टी बनाएंगी फिर से क्य अलग तरीके से बना रही हूं मासक को तो आप ध्यान से देखिए और इससे 10 मिनट में सिर्फ 10 मिनट में आप बना करके रेडी कर सकते हैं दोनों साइड से मैंने उल्टा उल्टा बुन लिया फिर तीसरी रो भी हम उल्टी बना के कम्प्लीट करेंगे मतलब कि हमने आठ सल देखिए यह हो गया तीसरी लाइन कम्प्लीट तीसरी सलाई कम्प्लीट और चौत्थी सलाई फिर से हमने इसी तरीके से उल्टी बनाने हैं ऐसे ही करते हुए हमने मारी दो धारियां बन चुकी हैं हमने चार धारियां बनाने हैं मतलब कि बॉर्डर हमने बना करके यहां प दो धारियां हमारी बन चुकी है इस तरीके से हमने दो धारियां और बनाने है अब देखे चार धारियां हमने बना लिए देखे आप देख सकते हैं वन टो त्री फोर चार धारियां बनाके हमने कम्प्लीट की है अब हमने इसको देखी कैसे बनाना है इसमें आगे जो है हमार पढ़ेंगे कारे फंदेंग या किसे बढ़ाने से हैं इस तरह से कि और थीन हंने उल्टे उपनने के बार धागे को गुश्वाग्व करेंगे देखिए टोटल हमारे पास चार पंदे इस तरफ है चार हम इस तरफ रखेंगे बीच 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 फंद हैं हमारे बीज, अब देखिए यहाँ पर हम कैसे बनाएंगे इसको, यहाँ से हम फंदा उठाएंगे इस तरीके से, और एक फंदा हम यहाँ पर बढ़ा लेंगे, और वाकिए 7 फंदे हम यहाँ पर बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, अब देखे चार फंदे इस तरफ हैं, चार फंदे हमारे इस तरफ थे, अब यहां से हमने फिर से फंदा बढ़ाना है, तो इस फंदे को हम यहां से उठा लेते हैं, देखें, यहां से उठा लीजिए, चाहे तो आप इस फंदे को दोबारा से यहां से उठा लीजिए, देख मोत्रे फंदे गऊं हॉं ऐसी बनाएंगे जिए जो है हमारी स्मूूद आथी रहे हाभ दूसरी साइड से देखिए सारे फंदों tapped हूं हिए क्वकरणी साइड के ज़ copper गोनेगे क्योंकि तरत अधिρέald जो है इसकी चुड़ाई जो है मास्की पूरी नहीं हो जाती अब देखिए यहां पर एक एक फंदा हमने बढ़ाया था अब फिर एक फंदा उतारेंगे एजस्ट इच है, एक, दो, तीन, तीन फंदे बनाएंगे, फिर यहां से हम फंदा एक बना लेंगे, यहां से, चाहिए इस तरह से बना लीजिए, चाहिए आप इस फंदे को उठाके फिर बुन लीजिए, तो इस तरीके से भी आपका फंदा बन जाएगा, ऐसी, अगर आप बनाना चाहते तो इस तरीके से आप जो है इस फंदे को इस तरीके से बना लीज़ें। ज़सी भी आपका फंदा बढ़ जाएगा ऐसे, एक फंदा बढ़ाया, फिर बाग की फंदे, लास्ट के चार फंदे रहने तक हम सीधे बनेंगे, फिर इसके बाद जो है, चार फंदों से पहले हमने दूसरी साइड पर फंदा बढ़ाना है ऐसे देखें यहां पर फिर हम फंदा बढ़ाएंगे तो यहां से हम उठा लेते हैं इस फंदे को ऐसे यहां से उठा लिया फिर हम तीन फंदे उल्टे और चौथा हमारा एजिस्टिचर से सीधा बनाएंग इस तरह से यहां पर फंदा बढ़ता हुआ जाएगा फिर हम उल्टी साइड से पूरे फंदों को उल्टा बुनके कम्प्लीट करेंगे इस तरह से आपने बनाना है जब तक हमारे 35 फंदे नहीं हो जाते तब तक हमने इस तरह से बढ़ाते हुए जाना है देखे 35 फंदे हमारे बन चुके हैं देखे 25 फंदे बनने के बाद हमने देखे क्या करना है अब हमने यहां से तो सीधा बुनना है लेकिन यहां से हम जो है एक एक फंदा फिर से बढ़ाते हो जाएंगे देखे तीन फंदे बन लिए फिर यहां पर एक फंदा हम बढ़ाएंगे और बाकी सलाई पूरी उल्टी और लास्ट वाले तीन फंदे उल्टे और एक हमारा एज इस्टिच है उसमें हमने फंदा नहीं बढ़ाना है इस तरह से मतलब कि हमने एक साइड में इस साइड में भी हमें ही फंदे को बढ़ाना है एक एक करते गुए पाँच शे फंदे हम जोगा इस तरीके से बढ़ा लेंगे और दूसरी साइड से हम बिना फंदा बढ़ाए हुए बुनेंगे बिल्कुल सिंपल देखिए इस तरह से लास्ट बाले तीन फंदे उल्टे क्योंकि यह बॉर्डर होगा और एक फंदा एजिस्टे चाओ से सीधा और उल्टी स्लाई में पूरी उल्टी स्लाई को उल्टा बन के कम्प्लीट करूंगी अब देखिए दूसरी बार फिर से उसी तरीके से बनाए इस बनाएंगे एक फंदा उतारा तीन उल्टे बनाएंगे यह बॉर्डर के फंदे हैं हमारे जिये हमेशा उल्टे बनेंगे अब फिर से यहां से फंदा बढाना देखिए और बाकी स्लाई को पूरा सीधा बनेंगे इस तरह से पांच फंदे बढ़ा लेती हैं फिर आगे देखते हैं देखिए पांच बार फंदा बढ़ाया हमने देखिए एक दो तीन चार यहां से एक दो तीन चार पांच पांच बार फंदा बढ़ाने के बाद यहां पे तो हमारा जो है यह इस तरह जा रहा है को ना और यहां से देखिए सीधा बन गया है आप यहां से देख जब हमारे पास 40 फंदे हो गए क्योंकि एक तरफ से हमने 5 फंदे बढ़ाए हैं यहां से नहीं बढ़ाए हैं तो 35 फंदे हमारे पास पहले थे तो 5 फंदे हमने और बढ़ाए हैं तो 40 फंदे हो गए अब हमने 4 सलण्या जो है इस तरह की दो दारियां जो है हमने सीधी सीधी बनाने हैं इन 40 फंदों को लेकर हमने अब ऊपर थोड़ा सा बुनना है मतलब कि कोई फंदा हमने बढ़ाना नहीं है ताकि यहां पर नोग ना बने नाक के ऊपर थोड़ा सा अच्छी तरह से फीटिंग आ जाए तो इस तरीके से हमने जो है इसे बनाना है इसे सीधा सीधा बुनते हो जाएंगे उल्टी साइड से उल्टा और राइट साइड से सीधा बुनेंगे इस तरह से इस तरफ से सीधा बुनेंगे और इस तरफ से उल्टा बुनेंगे तो ऐसे ही करते हैं हमने चार सलान्या बनानी है फर्स्ट रो हमारी चल र बनाने के बाद हमने कैसे बनाना है यह इन्च एक fan하죠, 5 घेज का एक करेंगे इस दरीके से सब्कारा कालं,1 Втор यह की हमें करेंगेंस इस साइड से हमने पांच फंदे एकस्टा बढ़ाएं हैं उसी साइड से हमने उन फंदों को कम करना है पहले तो हम पांच फंदे गटाएंगे एक फंदा हमारे यहां पर कम होगे चार फंदे हमारे और यहां पर कम होगे एक एक करते हो जैसे हमने बढ़ाएं जैसे जैसे अपनेगा एक साइड से हमारे फंदे कम होंगे केवल पांच उसके बाद दोनों साइड से एक एक फंदा हम कम करते हो जाएंगे तो इस तरीके से पांच फंदे मैं कम कर लेती हूं पहले उसके बाद आपको जो है बताती हो आगे एक फंदा हमारा यहां पे यहां से कम हो गया और इस साइड से हम अब फंदा नहीं गटाएंगे क्योंकि बढ़ाया भी नहीं है और गटाएंगे भी नहीं तो पांच फंदों को जहां जहां से जैसे जैसे गटाया है वैसे वैसे ही हम बढ़ाया है वैसे वैसे गटाएंगे इस तरीके से दिखें दूसरी साइड से सीधा बुना गया अब यहां से उल्टी स्लाई पूरी उल्टी फिर यहां से एक फंदा हम कम कर देंगे तो दो फंदे हमारे कम हो जाएंगे और तीन फंदे रह जाएंगे तो इस तरीके से पाँच फंदे हमने कम करने है देखिए पाँच फंदे हमने यहां से गटा लिए अब हमा तीन उल्टे बनाएंगे यहाँ पर जो बॉर्डर के हैं अब हमने यहां से एक फंदा फिर बिताना है देखें इस तरह से दो उतारेंगे एक फंदा कम हो गया यहाँ और दूसरी साइड से भी चार फंदों से पहले दो फंदे जो हैं उनको हम गटाएंगे देखें पूरी सल से पहले हमने एंड वे फंदा गटाना है एक दो तीन चार और देखिए यहां पी यह वाला फंदे हम गटा देंगे दो कए वगया और तीन फंदे हम ऐल्ठे कुण आयंगे और हमार एंड स्टिच सीधा रहेगा अब देखिए इस तरीके से आपने एक फंदा यहां से गटाना है एक यहां से गटाना है तो दो फंदों को हम अर सिलाई में सीधी सलाई में कम करते हो जाएंगे जब तक हमारे पास 15 स्टिचिज नहीं रह जाएंगे तो 15 स्टिचिज रहने तक हम जो है इस तरह से गटाते हो जाएंगे कर देखे 15 फंदेव रहने तक हम ने जो है इस तरह से घटाते हुए कि फिर हमने दूसरी साइट से जैसे हमने स्टार्ट किया था एक दो तीन चार धारियां बनाई थी वैसे ही हमने यहाँ पे एक दो तीन चार धारियां बना ली तो अब हम इन फंदों को इस तरह से बंद करेंगे एक एक करते हुए ऐसे इन पंदरा फंदों को हम ऐसे एक एक करते हुए बाइंड ओफ करेंगे देखिए फ्रेंट्स बहुत ही सुन्दर जो है अच्छा मास्क बना है बिल्कुल अपना आपका फेस जो है बिल्कुल कवर करेगा दूल मिटी और पल्यूशन से भी सुरक्षित रखेगा और किसी भी बाइरस से जो है मास्क आपको सुरक्षित रखेगा इस तरह का मासका आप बना करके अगर फेस पे लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा रहता है अगर आप चाहें तो कॉटन का कपड़ा जो है मलमल का कपड़ा होता है वो काट करके इस में जो है लगा सकते हैं अंदर की तरफ अगर आपको उन से कोई परशानी है तो इस तरह से आप इसमें कपड़ा भी लगा सकते हैं अब देखें यहाँ पर जो है कमप्लीट हो गया इसको इस तरह से करके आपको दिखाती हैं देखें यह मास्क हमारा इस तरह से बना है यह हमारा नाग की साइड में आएगा और यह जो सीधा पोर्शन बना है इसको हम इस तरह से अपनी चिन के उपर रखेंगे यह हमारा नाग की तरफ इस तरह से आएगा देखें यह थोड़ी सी कटिंग हो गई है अब इसकी लंबाई और चुडाई बता देती हूँ आपको इस तरह से अगर आप नापेंगे इसको तो देख सकते हैं आप 4.5 इंच के करीब हमारा जो है बना है मतलब की पूरा राउंड में अगर नापेंगे तो 9 इंच के करीब हमारे मास्क की लंबाई बनी है तो अगर आप इस तरह से नापेंगे यहां से यहां तक 7 इंच के करीब है तो इस तरह से आपने बनाना है एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, ना, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौधा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्नीस, बीस बीस चेन बनाने के बाद हम यहाँ पे से जोइंट कर देंगे, इस तरह से, फर्स्ट जो स्टिच है हमारा, इसको यहाँ पे से जोइंट करके, ऐसे कट कर देंगे, इस तरह से, स्लिप स्टिच से, यहाँ पे धागी को ला करके, यहाँ से हम, इसे कट कर देंगे, यहाँ से, तो यहाँ साइड होगे, अभी इसी तरीके से दूसरी साइड में भी हमने, ऐसे ही बना लेना है, 20 चेन बना करके, दूसरी साइड में से जोइंट कर देना है, इस तरीके से, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, 17, 18, 19, 20, बीस चेन बनाई, वह दूसरी साइड जहां पे इसको जोइंट कर देंगे हम, इस तरह, इस तरह से जोइंट किया, और इस चेन में, स्लिप स्टिच से, इसे इस तरफ लेके आएंगे, और दागे को कट कर देंगे, इस तरह से, यहां से दागे को हम कट कर देंगे, तो मास्क जो है, हमारा बन के बिल्कुल कम्प्लीट हो गया है, इस तरह से मास्क जो है, हमारा कम्प्लीट हो गया, इस तरह से आप देख सकते हैं, बहुत से प्यारा सा मास्क जो है, बन करके, कम्प्लीट हो गया है, इस तरह से आपने मास्क को बना करके रेडी करना है, आप इस तरह से देखेंगे, तो हमारा जो है, यह हिस्सा हमारा यहां पे आएगा, और यह सीधा हमारी चिन के उपर आएगा, यह हमारा नाग के उपर आएगा, तो इस तरह का मास्क जो है, बन करके यह रेडी होता है, बिल्कुल ने तरीके से आपको मास्क बनाकर के दिखाया आपको मैंने, तौ अपने इस तरीके से अपने मास्क को बनाना है, तो अगर वीडियो पसांद आए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए फ्रेंड्स शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों में और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए और बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुन सके और ठंड से बचके रहिए अपने अपने घरों में रहिए सुरक्षत रहिए थेंक यू थेंक यू बेरी मच